अनुभवी टीम द्वारा UPHESC का टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है gk gs पेपर के लिए, जो 6 यूनिट वाइज है, जिसके अभ्यास से आप अपने gk gs के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेते हैं तो आपको फ्री में मिलेगा सभी यूनिट के मॉडल पेपर 100 से अधिक हैं और सभी यूनिट के पीडीएफ नोट्स हिंदी और इंग्लिश में 50 plus grouping test, 20 plus unit wise test, 58 plus PDF five test और 2014 से 21 तक सालवर्ट पेपर है। इसके लिए आपको नई जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप जुड़ सकते हैं।
टेलीग्राम लिंक है Aditya classes exam Guru. निःशुल्क सभी वीडियो एवं परीक्षा संबंधी जानकारी के लिए जुड़े टेलीग्राम ग्रुप से या अपने मोबाइल से स्कैन करके।
सत्रहवां का पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम में कौन सा असत्य है? पहला है, विश्व का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र रानीखेत उत्तराखंड में है, उत्तराखंड में शुरू हुआ। दूसरा, अहमदाबाद को विश्व का सबसे बड़े खेल शहर के रूप में विकसित करने का घोषणा किया गया है। तीसरा, चीनी, चीनी के सबसे बड़े उत्पादक और उपभोक्ता के रूप में भारत उभरा है। चौथा, हाइड्रोजन से चलने वाला विश्व का प्रथम यात्री ट्रेन जर्मनी ने लॉन्च किया है। आंसर होगा पहला, याद रखिएगा, विश्व का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र जो है जैसलमेर जो है राजस्थान में शुरू किया गया है और ये भारत का विश्व का पहला हाइब्रिड ऊर्जा संयंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध लेखक असगर वजाहत की पुस्तक है। पहला, मैं तो यहाँ हूँ। दूसरा, ट्राम ऑफ सैंड। तीसरा, महाबली। चौथा, सम्राट अशोक। आंसर होगा तीसरा, महाबली। याद रखिएगा, असगर वजाहत की पुस्तक महाबली, इन्हें व्यास सम्मान 2021 में दिया गया था। पहला ऑप्शन आप देख रहे होंगे, मैं तो यहाँ हूँ, यह रामदरस मिश्र जी का है और सरस्वती सम्मान 2021 में रामदरस मिश्र को दिया गया था। दूसरा ऑप्शन आप देख रहे होंगे ट्राम ऑफ सैंड, ये गीतांजलि श्री ने लिखा था और ये इन्हें मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार मिला था। चौथा ऑप्शन देख रहे होंगे सम्राट अशोक, तो सम्राट अशोक जो है नाटक है, दया प्रकाश सिन्हा जी का नाटक है और हिंदी भाषा का साहित्य पुरस्कार दया प्रकाश सिन्हा को मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन है बड़ोदरा, दूसरा गुड़गांव, तीसरा मणिपुर और चौथा है कुशीनगर। आंसर होगा मणिपुर। ठीक है, मणिपुर में आप जानते होंगे खेल विश्वविद्यालय, राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय है प्रथम। बड़ोदरा में क्या है तो भारत का प्रथम रेल विश्वविद्यालय है और गुड़गांव में क्या है तो भारत का प्रथम रक्षा विश्वविद्यालय है। तो चौथा ऑप्शन कुशीनगर, कुशीनगर में क्या है तो भारत का प्रथम ट्रांसजेंडर विश्वविद्यालय है, याद रखिएगा कुशीनगर में है। आपके एग्जाम में अगर पूछ दे अभी हाल में ही भारत में कहाँ अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नया खुला है या उद्घाटन मोदी जी ने किया है तो वो कुशीनगर लगाइएगा, कुशीनगर में नया अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा खुला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोरोना प्रदर्शन में भारत का कौन सा सूचकांक है? पहला अट्ठासीवां, दूसरा छियासीवां, तीसरा एक सौ बत्तीसवां और चौथा एक सौ इक्कीसवां। आंसर होगा दूसरा एट्टी सिक्सवां। ठीक है, आप जानते होंगे एक सौ बत्तीसवां स्थान किसका भारत में किस पे है, तो मानव विकास सूचकांक में भारत का एक सौ बत्तीसवां स्थान है। ऑप्शन है देख रहे होंगे एक सौ इक्कीसवां, तो सतत विकास सूचकांक में भारत का एक सौ इक्कीसवां स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से एलेस बियालिस्की का संबंध है। पहला ऑप्शन है पहला अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ के उपाध्यक्ष, दूसरा शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार, तीसरा केन्या के वर्तमान राष्ट्रपति और चौथा ऑस्ट्रेलियन व फ्रेंच ओपन विजेता। याद रखिएगा आंसर होगा दूसरा शांति के नोबेल पुरस्कार विजेता एलेस बियालिस्की हैं। और आज जैसे कि पहला ऑप्शन आप देख रहे होंगे शतरंज के अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ के उपाध्यक्ष एग्जाम में आ सकता है क्योंकि एक भारतीय बने हैं और उस भारतीय का नाम क्या है, विश्वनाथ आनंद। ठीक है, तीसरा ऑप्शन आप देख रहे होंगे केन्या के वर्तमान राष्ट्रपति, तो कौन है, विलियम रूटो। याद रखिएगा विलियम रूटो केन्या के वर्तमान राष्ट्रपति हैं। और चौथा आप देख रहे होंगे ऑस्ट्रेलियन फ्रेंच ओपन, तो राफेल नडाल ने जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान स्थित है। चार ऑप्शन, पहला देहरादून, दूसरा भोपाल, तीसरा जयपुर, चौथा हैदराबाद। तो याद रखिएगा भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल में है। आप जानते होंगे भीमबेटका गुफा कहाँ है, भोपाल में है, भोपाल के पास रायसेन जिले में। और आप ये भी जानते होंगे भारत भवन कहाँ है, तो भोपाल में है। ठीक है, ऑप्शन एक देखिए देहरादून, तो देहरादून में क्या है, वन अनुसंधान केंद्र है भारत का, कहाँ है, देहरादून में है। पेट्रोलियम अनुसंधान केंद्र कहाँ है, देहरादून में है। संवेदी प्रेरक अनुसंधान संस्थान कहाँ है, देहरादून में है। और बासमती चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ है, देहरादून में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल के किस परत में ओजोन परत है? पहला ऑप्शन ट्रोपोस्फियर, दूसरा स्ट्रेटोस्फीयर, तीसरा आयनोस्फीयर और चौथा एक्सोस्फीयर। तो आंसर होगा दूसरा स्ट्रेटोस्फीयर या समताप मंडल। याद रखिएगा इसी समताप मंडल में या स्ट्रेटोस्फीयर में हवाई जहाज भी उड़ता है और ओजोन परत भी है। ट्रोपोस्फीयर को क्षोभ मंडल भी कहा जाता है और इसी क्षोभ मंडल में माउंट एवरेस्ट है और मौसम संबंधी जानकारी ट्रोपोस्फीयर में होती है। तीसरा ऑप्शन आप देख रहे होंगे आयनोस्फीयर, तो आयनोस्फीयर से रेडियो तरंगें वापस लौट के आती हैं। एक्सोस्फीयर यानी बहिर्मंडल या वर्दी मंडल कहते हैं, यहाँ उपग्रह और जो है उल्कापिंड उड़ता है। प्रदूषक के सूचक के रूप में माना जाता है। पहला ऑप्शन लाइकेन, दूसरा ऑप्शन जलकुंभी, तीसरा ऑप्शन एस्चेरिचिया कोलाई और चौथा ऑप्शन कोई नहीं। याद रखिएगा आंसर होगा एस्चेरिचिया कोलाई। यह एक तरह का बैक्टीरिया है जो जल प्रदूषण के सूचक के रूप में जाना।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हंगुल परियोजना का संबंध किस राज्य से है? चार ऑप्शन में पहला ऑप्शन उड़ीसा, दूसरा कर्नाटक, तीसरा जम्मू कश्मीर और चौथा असम। आंसर होगा तीसरा जम्मू कश्मीर। याद रखिएगा, एक ही कस, एक सी, एक सींग वाले कश्मीरी हिरण को जो है हंगुल परियोजना का याद रखिएगा। कश्मीरी हिरण मतलब हंगुल कहा जाता है उसको, और ये जम्मू कश्मीर के दाचीगाम राष्ट्रीय पार्क में है ये परियोजना। उड़ीसा के विषय में आप जानते होंगे, यानी भीतरकनिका जो है और टिकरपाड़ा अभ्यारण्य कहाँ है? उड़ीसा में है। भीतरकनिका अभ्यारण्य कछुआ परियोजना के लिए है और टिकरपाड़ा अभ्यारण्य घड़ियाल परियोजना के लिए है। ठीक है, कर्नाटक में क्या है? हाथी परियोजना, याद रखिएगा। असम में क्या है? असम में एक सींग वाला गंडा की परियोजना, यानी मानस और काजीरंगा कहाँ है? असम में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐहोल अभिलेख का संबंध किससे है? पहला रविकीर्ति से, दूसरा हरिसेन, तीसरा भानुगुप्त और चौथा रुद्रदामन से। तो याद रखिएगा आंसर होगा, होगा पहला रवि कीर्ति, यानी ऐहोल अभिलेख का संबंध किससे है? रवि कीर्ति से है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है ऐसी कौन सी बात है ऐहोल अभिलेख की जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। दूसरा हरिसेन के विषय में जानते होंगे, इन्होंने प्रयाग प्रशस्ति लिखा और समुद्र गुप्त की बड़ाई में प्रयाग प्रशस्ति लिखा, चंपू शैली में लिखा, याद रखिएगा चंपू शैली में इन्होंने लिखा। भानुगुप्त के विषय में आप जानते होंगे, सती प्रथा का प्रथम साक्ष्य एरड़ अभिलेख से मिला और वो किसके काल में? भानुगुप्त के काल के काल में। रुद्रदामन, रुद्रदामन ने जूनागढ़ अभिलेख लिखा, यानी भारत का पहला अभिलेख संस्कृत भाषा का अभिलेख जूनागढ़ अभिलेख है। किसने लिखा? रुद्रदामन ने लिखा। किस, कब लिखा? 150 ईस्वी में लिखा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण भारत की सर्वोच्च चोटी है अनाईमुदी, दूसरा महेंद्रगिरी, तीसरा कुलसीबाई और कलसीबाई और तीसरा कंचनजंगा। तो दक्षिण भारत की सर्वोच्च चोटी का नाम है अनाईमुदी, याद रखिएगा। अनाईमुदी है कहाँ? तो केरल में है। महेंद्रगिरी कहाँ है? तो उड़ीसा में है, याद रखिएगा। पूर्वी तट का सबसे ऊंचा चोटी कोई है, पर्वत है तो महेंद्रगिरी है। और पश्चिमी घाट महाराष्ट्र का जो है सबसे ऊंचा चोटी कोई है तो कलसुबाई, याद रखिएगा। और कंचनजंगा कहाँ है? सिक्किम में है। यानी विश्व का सबसे ऊंचा तो माउंट एवरेस्ट है और विश्व का दूसरा सबसे ऊंचा तो केटू गाडविन ऑस्टिन है और विश्व का तीसरा सबसे ऊंचा याद रखिएगा जो है कंचनजंगा सिक्किम में, आंसर लगाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मजहर प्रथा भारत में किसने शुरू किया? चार ऑप्शन, पहला ऑप्शन है बलबन, दूसरा ऑप्शन इल्तुतमिश, तीसरा अकबर और चौथा अलाउद्दीन खिलजी। याद रखिएगा आंसर होगा तीसरा अकबर। बलबन ने क्या किए थे? तो बलबन ने सिजदा प्रथा और पाबोस प्रथा की शुरुआत किया था। इल्तुतमिश ने क्या किया था? इक्ता व्यवस्था की शुरू किया था। इक्ता व्यवस्था मतलब वेतन के बदले जो है भूमि देना और जो है चौथा ऑप्शन देख रहे होंगे अलाउद्दीन खिलजी। तो अलाउद्दीन खिलजी क्या किए थे? ये चेहरा प्रथा और दाग प्रथा की शुरुआत किसने किया था भारत में? अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य की परिक्रमा में कौन सा ग्रह सर्वाधिक समय लेता है? ऑप्शन है बुध, दूसरा बृहस्पति, तीसरा वरुण और चौथा है शुक्र। तो आंसर क्या होगा इसमें? वरुण होगा, यानी वरुण सूर्य की प्रक्रिया में सबसे अधिक समय लेते हैं। अगर आपसे एग्जाम में पूछे, इन चार ऑप्शन में से मैं पूछा प्रश्न बताइए कि सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है और शुक्र के, सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है, तो बुध है। तो बुध कितने दिनों में सूर्य की परिक्रमा करता है? तो अट्ठासी दिनों में परिक्रमा करता है। याद रखिएगा, सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो बुध है। बुध के उपग्रह नहीं होते हैं, याद रखिएगा, बुध और शुक्र का कोई उपग्रह नहीं होता है। दूसरा ऑप्शन देख रहे होंगे बृहस्पति, तो सबसे बड़ा और भारी ग्रह कौन सा है? तो बृहस्पति है। तो सबसे बड़ा उपग्रह किसका है? तो बृहस्पति का है। नाम क्या है? गैनीमेड है, याद रखिएगा। शुक्र के विषय में जानते होंगे, इसे भोर का तारा, सांझ का तारा, पृथ्वी का बहन, जुड़वा बहन के नाम से जाना जाता है। सबसे चमकीला ग्रह शुक्र है, सबसे गर्म भी है शुक्र, जिसके जहाँ मीथेन अधिक पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत के गवर्नर जनरल थे। चार ऑप्शन, पहला कैनिन, दूसरा डफरिन, तीसरा लिनलिथगो, चौथा हार्डिंग। आंसर होगा डफरिन। याद रखिएगा, 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुआ, उस समय डफरिन थे। कैनिन कब थे? भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन में हुआ, उस समय गवर्नर जनरल कौन थे? कैनिन थे। लिनलिथगो कब थे? महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में चला गया, उस समय भारत के गवर्नर जनरल लिनलिथगो थे। हार्डिंग कब थे? हार्डिंग द्वितीय कब थे? जब भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली घोषणा कर दिया गया और तब जो है उस समय कौन थे? तो हार्डिंग थे। 1912 में जो है भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली हो गई, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुभवी टीम द्वारा UPHESC का टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है जीके जीएस पेपर के लिए, जो सिक्स यूनिट वाइज है, जिसके अभ्यास से आप अपने जीके जीएस के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेते हैं तो आपको फ्री में मिलेगा सभी यूनिट के मॉडल पेपर, सौ से अधिक हैं, और सभी यूनिट के पीडीएफ NOTES हिंदी और इंग्लिश में 50 plus grouping test, 20 plus unit wise test, 58 plus PDF five test और 2014 से 21 तक साल्वर्ड पेपर है। इसके लिए आपको नई जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप जुड़ सकते हैं।
टेलीग्राम लिंक है Aditya classes exam Guru. निःशुल्क सभी वीडियो एवं परीक्षा संबंधी जानकारी के लिए जुड़े टेलीग्राम ग्रुप से या अपने मोबाइल से स्कैन करके।
भारतीय संविधान में आखिरी हस्ताक्षर कब हुआ?
पहला ऑप्शन 26 जनवरी 1950, दूसरा ऑप्शन 24 जनवरी 1950, तीसरा ऑप्शन 26 नवंबर 1950 और चौथा ऑप्शन 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। आंसर होगा 24 जनवरी 1950 को जो है भारतीय संविधान पर आखिरी बार हस्ताक्षर हुआ। उसी दिन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद घोषित हो गए। उसी दिन राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान जो है घोषित कर दिया गया। 26 जनवरी 1950 को क्या हुआ? तो 26 जनवरी 1950 को जो पहला ऑप्शन है उस दिन भारत का गणतंत्र दिवस लागू हुआ, भारत का संविधान लागू हुआ और गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। तीसरा ऑप्शन देख रहे होंगे 26 नवंबर उन्नीस सौ छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को क्या हुआ था? यहाँ 50 लिखा है, तो उनचास को भारतीय संविधान को अंगीकृत, अंगीकृत कर दिया गया था या बना दिया गया था, बना के रेडी कर दिया गया था, 15 अनुच्छेद लागू कर दिया गया था। और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को सबको मालूम होगा भारत देश क्या हुआ था, आज़ाद हुआ था। आप एक प्रश्न बताइए, जब भारत आज़ाद हुआ था तो उस समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे और उस समय महात्मा गांधी कहाँ थे? यानी जब देश आज़ाद हुआ हो रहा था उन्नीस सौ सैंतालीस में तो महात्मा गांधी कहाँ थे, आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में देखते हैं कितने लोग बताते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ली आयोग का संबंध किससे है? ली आयोग का संबंध किससे है? पहला ऑप्शन प्रथम स्वतंत्रता संग्राम से, दूसरा लोक सेवा आयोग से, तीसरा भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से, चौथा केंद्र राज्य संबंध से। तो ली आयोग का संबंध लोक सेवा आयोग से है, याद रखिएगा। और प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के बाद किस आयोग का गठन हुआ था? तो पील आयोग का गठन हुआ था, याद रखिएगा। पील आयोग गठन कब हुआ था? प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के बाद हुआ था। आरबीआई किस किस समिति की सिफारिश पर बना? तो यंग हिल्टन समिति के सिफारिश पर आरबीआई की स्थापना हुआ। केंद्र राज्य संबंध के विषय में जानते होंगे, सहकारिया समिति, सहकारिया समिति किससे संबंधित है? तो केंद्र राज्य संबंध से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में फूट पड़ा? पहला लखनऊ अधिवेशन में, दूसरा कलकत्ता अधिवेशन में, तीसरा सूरत अधिवेशन में, चौथा त्रिचुरी अधिवेशन में। आंसर होगा तीसरा सूरत अधिवेशन 1907 में। ठीक है, तो आप बताना है लखनऊ अधिवेशन किस वर्ष हुआ, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और त्रिचुरी अधिवेशन किस वर्ष हुआ ये भी आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीडियो आप लोग लाइक जरूर कर दिया करिए ताकि टीम का मेरा मोटिवेशन बना रहे और ऐसे ही और इससे अच्छे अच्छे वीडियो आपको हम लोग लाते रहे आपके सामने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का मूंगा राज्य किसे कहते हैं? पहला सिक्किम को, दूसरा लक्षद्वीप को, तीसरा छत्तीसगढ़ को, चौथा बिहार को। और आंसर होगा लक्षद्वीप। याद रखिएगा भारत का मूंगा राज्य लक्षद्वीप को कहा जाता है और क्योंकि यह जो है राज्य लक्षद्वीप जो है मूंगा द्वीप पर बना हुआ है, मूंगा द्वीप पर पहाड़ नहीं होता। आपके एग्जाम में एक और प्रश्न आ सकता है कि भारत का प्रथम जैविक केंद्र शासित प्रदेश, आंसर लगाइएगा लक्षद्वीप। लेकिन एग्जाम में प्रश्न घुमा दे, भारत का प्रथम जैविक राज्य, याद रखिएगा जैविक राज्य पूछेगा तो सिक्किम लगाइएगा, लेकिन केंद्र शासित जैविक राज्य पूछे तो लक्षद्वीप लगाइएगा। आप देख रहे होंगे तीसरा ऑप्शन छत्तीसगढ़ आपसे पूछेगा कि सबसे अधिक गरीबी कहाँ है, तो आप छत्तीसगढ़ लगाइएगा, प्रतिशत में गरीबी सबसे अधिक। बिहार में क्या है? बिहार में सबसे कम साक्षरता है और जनसंख्या घनत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार के कंप्यूटर का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है? चार ऑप्शन, पहला सुपर कंप्यूटर का, दूसरा मिनी कंप्यूटर का, तीसरा मेन फ्रेम कंप्यूटर का, चौथा माइक्रो कंप्यूटर का। आंसर होगा आपका चौथा माइक्रो कंप्यूटर का जो है सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में पीओएस का पूरा नाम क्या है? चार ऑप्शन में पहला ऑप्शन है पॉइंट ऑफ सेल्स, दूसरा प्लांट ऑफ सर्विस, तीसरा पॉइंट ऑफ सब्जेक्ट और चौथा पॉइंट ऑफ सेंटर सेंटरनरी। तो आंसर होगा पहला पॉइंट ऑफ सेल्स आंसर होगा, ठीक है। पीओएस का पूरा नाम क्या होगा? पॉइंट ऑफ सेल्स होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक सर्च इंजन है? चार ऑप्शन, पहला बाइडू, दूसरा पैकेट्स, तीसरा कुकीज और चौथा कोई नहीं। तो आंसर होगा पहला बाइडू एक सर्च इंजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की सबसे बड़ी शहरी जनसंख्या वाला राज्य है? चार ऑप्शन में पहला ऑप्शन उत्तर प्रदेश, दूसरा मध्य प्रदेश, तीसरा महाराष्ट्र और चौथा केरल। आंसर होगा तीसरा महाराष्ट्र। याद रखिएगा, आपकी एग्जाम में प्रश्न को ध्यान से देते समझेंगे, मैं बोल रहा हूं फिर से, भारत की सबसे बड़ी शहरी जनसंख्या पूछ रहा है तो महाराष्ट्र लगाइएगा। यही प्रश्न ऐसे आ जाए कि भारत की सबसे बड़ी जनसंख्या सिर्फ पूछ दे तो उत्तर प्रदेश लगाइएगा, या यही प्रश्न ऐसे घुमा के दे दे कि भारत की सबसे बड़ी ग्रामीण जनसंख्या वाला राज्य, तब भी उत्तर प्रदेश आप लगाएंगे, ठीक है। आपके एग्जाम में पूछते दूसरा ऑप्शन कि सबसे अधिक वन कहाँ है, तो कहाँ है? मध्य प्रदेश में। सोया राज्य किसे कहते हैं? सोया राज्य जहाँ सोयाबीन नदी होता है, कहाँ? मध्य प्रदेश में। भारत का इथोपिया किस राज्य को कहा जाता है? तो मध्य प्रदेश को कहा जाता है। तो टाइगर स्टेट ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो मध्य प्रदेश को कहा जाता है। मध्य प्रदेश में वन अधिक होने के कारण एसटी जाति अनुसूचित जनजाति सबसे अधिक पाई जाती है और गोंड जनजाति अधिक पाई जाती है। केरल के विषय में जानते होंगे, भारत का सबसे अधिक साक्षर राज्य कौन सा है? केरल। डिजिटल राज्य केरल, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौशल विकास योजना बढ़ाती है। पहला ऑप्शन है मानव पूंजी, दूसरा है भौतिक पूंजी, तीसरा है कार्यशील पूंजी और चौथा है स्थिर पूंजी। तो आंसर होगा मानव पूंजी। याद रखिएगा, कौशल विकास योजना बढ़ाती है मानव पूंजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जोड़ा गलत है? गेहूं उत्तर प्रदेश में, चावल तमिलनाडु में, जूट गुजरात में, रेशम कर्नाटक में। आप कमेंट बॉक्स में बताइए क्या होगा आंसर। आंसर होगा तीसरा जूट। याद रखिएगा जूट सबसे अधिक पश्चिम बंगाल में, लेकिन गुजरात में क्या? गुजरात में कपास, याद रखिएगा। और रेशम कहाँ? कर्नाटक में दिया ही है, ठीक है। और उत्तर प्रदेश में क्या क्या होता है कमेंट बॉक्स में बताइए। उत्तर प्रदेश के विषय में जरूर जानिएगा, विशेष तौर पे एक दो प्रश्न आपके एग्जाम में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से फलांग की त्रुटि कौन सी है? पहला स्थान त्रुटि, दूसरा स्थिर त्रुटि और तीसरा प्रत्युत्तर त्रुटि और चौथा प्रत्यास्था त्रुटि। आंसर होगा तीसरा प्रत्युत्तर त्रुटि। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालकों के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान सर्वप्रथम पास हुआ था। पहला ऑप्शन 2000 में, दूसरा 2002 में, तीसरा 2005 में और चौथा 2008 में। आंसर होगा 2002 में। याद रखिएगा 2002 में स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी के समय जो है कानूनी अधिकार से मूल अधिकार मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा बनाकर शिक्षा का अधिकार बना दिया गया, जिसे भाग तीन के अनुच्छेद इक्कीस क में रख दिया गया और जिसमें 6 से 14 वर्ष को निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा कर दिया गया। ठीक है, 2000 ऑप्शन लिखा हुआ है, 2000 में क्या था? तो सर्व शिक्षा अभियान एस एस ए कब बना? 2000 में, और पूरे भारत में लागू कब हुआ? 2001 में। ठीक है, 2005 में क्या है? तो सूचना का अधिकार कब लागू हुआ? तो 12 अक्टूबर 2005 को याद रखिएगा। ठीक है, और 2008 में क्या है? तो 2008 में मनरेगा पूरे भारत में लॉन्च हुआ, लेकिन उसके पहले नाम क्या था? नरेगा था, वो 2006 में था। ठीक है, 8 में क्या उसका नाम पड़ गया? मनरेगा, और पूरे भारत में एक साथ लागू कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कहाँ सबसे पहले मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना हुआ? ऑप्शन है पहला हैदराबाद, दूसरा है नई दिल्ली, तीसरा है प्रयागराज और चौथा है झांसी। आंसर होगा इसका पहला हैदराबाद। आप सोच रहे होंगे नई दिल्ली, याद रखिएगा नई दिल्ली नहीं, नई दिल्ली में 1985 में इग्नू की स्थापना हुआ था, लेकिन उन्नीस सौ बयासी में 1982 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मुक्त विश्वविद्यालय हैदराबाद में स्थापना हो चुका था तीन साल पहले। ठीक है, और प्रयागराज में क्या है? तो प्रयागराज में राष्ट्रीय टंडन का मुख्यालय है, इसकी स्थापना कब हुआ? इसकी स्थापना 1999 में हुआ। ठीक है, याद रखिएगा। और झांसी में क्या है? झांसी में यानी भारत का या उत्तर प्रदेश का छठवां केंद्रीय विश्वविद्यालय कृषि विश्वविद्यालय है, कहाँ? झांसी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईसीटी में सी का अर्थ क्या है? पहला ऑप्शन कंप्यूटर, दूसरा केबल, तीसरा संचार, चौथा कोई नहीं। तो आंसर होगा संचार। सी मतलब आप समझ रहे होंगे आईसीटी का अर्थ क्या है, संचार। ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षण के अंतर्गत सबसे अधिक किस विधि पर जोर दिया जाता है? पहला ऑप्शन व्याख्यान विधि पर, दूसरा करके सीखना विधि पर, तीसरा संवाद विधि पर और चौथा निगमन विधि पर।
आंसर होगा दूसरा, करके सीखने विधि पर या लर्निंग बाय डूइंग के मेथड पे सबसे अधिक जोर दिया जाता है। ठीक है, तो इसी के साथ ही वीडियो समाप्त करते हैं। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। अनुभवी टीम द्वारा UPHESC का टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है gk gs पेपर के लिए, जो 6 यूनिट वाइज है, जिसके अभ्यास से आप अपने gk gs के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेते हैं तो आपको फ्री में मिलेगा सभी यूनिट के मॉडल पेपर 100 से अधिक हैं और सभी यूनिट के पीडीएफ नोट्स हिंदी और इंग्लिश में 50 plus grouping test, 20 plus unit wise test, 58 plus PDF five test और 2014 से 21 तक सालवर्ट पेपर है। इसके लिए आपको नई जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप जुड़ सकते हैं।
टेलीग्राम लिंक है Aditya classes exam Guru. निःशुल्क सभी वीडियो एवं परीक्षा संबंधी जानकारी के लिए जुड़े टेलीग्राम ग्रुप से या अपने मोबाइल से स्कैन करके।